हाई फ्रेंड्स आज मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ वेद प्रकार शर्मा का उपन्यास एक थपड हिंदुस्तानी नंगे शब्दों में सुनना चाते हो तो गुरू सुनो विकास एक जटके में खड़ा हो गया फटने को तैयार जुआलव मुखी की मांदित कहता चला गया मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ उसकी हरकतों की बात कर रहा हूँ कभी उसके गुर्गे हमारे प्लेन को हाईजेक करके कंदाल ले जाते हैं निर्दो शातियों को मार डालने की डमकी दे कर जेलों से अपने सातियों को छुड़ा लेते हैं कभी वे विदानसभा के बाहर लाशों के डेल लगा देते हैं कभी संसत के बाहर खून के तालाब बना देते हैं कभी कारगिल में गुस आते हैं तो कभी पुछ के वाशिंदों को अपना गर छोड़ने पर मजबूर कर देते हैं। ये सब बंध होना चाहिए गुरू, कुछ करना चाहिए हमें। क्या करना चाहते हूं। विजय ने पूछा, एक थपड जड़ना चाहता हूं पाकिस्तान के गाल पर। थपड, एक ऐसा थपड जो पाकिस्तान को उसकी ओकाद बता दे। जिनके उपड शांती यस था और सोहाद्र बनाय रखने की जिम्मेदारी थी। फूरे देश के हर बड़े शहर को मानो दो खेमों में बाट दिया गया था। एक वह जहां इत की नमाज पड़ी जानी थी। दूसरा वह जहां से राम नवमी की बारात निकलनी थी। बाग्य बन चुका है। त्योहार भी संगीनों के साय में मनाय जाने लगे हैं। जैसा हाल सारे देश का था, वेसा ही राजनगर का भी था। इद गाह पर नो बजे नमाज पड़ी जानी थी। ठीक उसी वक्त बड़े राम मंदिर से राम लला का डोला निकलना था। दोनों समुदाव के जिम्मेदा लोगों ने एक दुसरे पर विश्वास दिलाया था। कि दोनों त्योहार बेगेर किसी बेदबाव के एक दुसरे से बिलजुल कर मनाय जाएंगे। बावजुद इसके प्रशाशन सतरक था। वह असमाजिक तत्यों को किसी किस्म का मोका नहीं देना चाता था। सवा नो बजे। एक साथ नमाद पढ़ते हजारों लोगों ने अपने मस्तक जमीन पर टिकाए। दूसरी तरब गंटे गडियाल और संख बजे। राम जी रत पर सवार हुए। दूम दडाम दूम इदगा के आसपास बने मकानों की छतों से हैन क्रेनेट बर्च से। राम नवमी की जलूस पर गोलियों की बोचार शुरू हो गई। पलक जपकते ही दोनों तरब हाहाकार मच गया। जो बम्या गोलियों के शिकार हो गए थे या उनके गोश्ट के लोथडे जमीन पर पड़े रह गए थे। भाकियों में बगदर मच गई। बगदर भी ऐसी कि हर किसी को बस खुद को बचाने का जनून था। बले ही इस प्रयास में उनके पेरों से दब कर कोई मरता है तो मरे। चारो तरब हाहाकार, चीखो पुकार और बगदर मच चुकी थी। जो भीड में खुद को खड़ाना रख सका, मर गया। गिरा सड़क पर था, परन्तु पहुच सीधा उपर गया। शुरक्षा के लिए चारो तरब फेले पुलीस पीएसी और जी आरपी के जवान तक पौखला गए। हैन ग्रेनेट बरसाने वालों ने नारा लगाया। जैश्री राम, एक के सेतालिस से गोलिया बरसाने वाले चिल्लाई अल्लाहु अकपर। श्री राम के निमाउंदों ने मस्तकों पर बगवा पटियां बांध रखी थी, अल्ला के रहनुमाओं ने गोल टोपियां पहन रखी थी, बगवा पटी धारक नमाजियों पर बम बरसा रहे थे, गोल टोपी वालों ने राम बक्तों पर गणों के मूँ खोल रखे थे, र आसु गेस के गोले छोड़े जाने लगे, लाठी चार्ज भी किया गया, परन्तु एक बार जब जन्चे लाब उमर पड़े, तो फिर कोई युक्ती करागर नहीं होती, देखते ही देखते, लगबग सारा शहर आग की लप्टों में गिर गया, इदगा के समीप, दूसरे के जितने भी गरियां दुकाने थी, जला दिये गए, इसी संप्रदाय का यदि राम मंदिर के समीप कुछ था, तो वहक भी दूदू कर जल रहा था, दोनों त्योहार, शांती और सोहाद पूर मनाने का दावा करने वाले जिम्मेदार नागरी जाने कहां गए, थे भी तो अब तो पूरे शहर पर केवल उनी का बोल बाला था, जो मारकाट, आगजनी और लुटपाट के एक्सपर्ट थे, उन बेचारों की लाशे पड़ी थी, सडक पर जो बाग कर अपने गर पहुच जाना चाते थे, लोग जिन्दा जलाए जा रही थे, तलवारों से काटे जा रहे थे, गोलियों से मोत की नीन में सुलाए जा रहे थे, चारों तरफ मोत का तांडव था, हर तरफ चीखो पुकार, प्रशाशन के नुमाइंदे माईकों पर चीख रहे थे, शहर में करफ्यू लगाया जा चुका है, सब अपने अपने गरों में चले जाएं, जो भी सड पर नजर आया, उसे गोली मार दी जाएगी, मगर उस पल जनूनियों पर मानों मरने तक का खूप नहीं था, वे फोर्श तक पर इट, पत्थर और पेंट्रोल बम और तेजाब से बरी बोतले बरसा रहे थे, हैन ग्रेनेट फिक रहे थे, गोलिया चला रहे थे, करीब दो गंटे तक सारे राजनगर का यही हाल रहा, जिसका जहां जैसे मोका लगा, तूसरे संप्रदाय के लोगों को माड डाला, उनके घरों को आग लगा दी, दुकाने जला दी, लूट ली गई, करीब दो गंटे बाद इस्तिती ACI की जादातर सडकों पर फोर्श सी फोर्श न अरे पड़े रास्ते और रक्त रंजित सडकें, अनेक इमारतें दूदू करके जल रही थी, शहर के उपर का आस्मान दूए ने डक लिया था, फायर ब्रिगेट की गाडियां आग बुजाती गूम रही थी, परन्तु कहां कहां की आग बुजा सकती थी वे, वे संख्या मे कम थी, शहर मानों सारा ही जल रहा था, मुख्य मार्ग में आला की फोर्ट्स लोगों को ख़देड चुकी थी, परन्तु शहर के सक्रे इलाकों में अभी भी उत्पात मचा हुआ था, दोनों तरप से गोला बारी, पत्थर बाजी और विबिन हत्यारों से आकमन हो रहे थे, 24 गंटे चलने वाले न्यूज चेनल ने जो बाकी देश के सामने राजनगर का आखों देखा हाल प्रस्तुत किया, तो कई सवेदन शील शहरों में भी धंगों की खबर आने लगी, अब तो न्यूज चेनल पर खबरे ही खबरे थी, देश के अनेक शहरों में हो रहे धंगो जबर्दस सुरक्षा यवस्ता के बावजूद केसे हुआ यह सब? पुलिस हेटक्वाटर में आईजी पुलिस ठाको निर्भैसियां आग पगबुला हुए सुप्रीटेंडन रगुनात पर भरस रहे थी, लोगों के पास कहां से आ गए हैं ग्रेनेड, तुम पहले क्यों पता नहीं लगा सके कि इस शहर के लोगों के पास एके सेतालिस भी है, यह सब पहले से पता रखना हमारा नहीं, इंटेलिजन्स का काम है सर, उप ठाकुर साहब जुझला कर दाथ पीस उठे, इंटेलिजन्स को कोसने की जगए तुम अपने काम पर द्यान क्यों नहीं देत तुमने क्या किया, तुम्हें पहले से मालुम था, आज यी दो राम नवमी साथ साथ हैं, दोनों फिरकों के लोगों को अपने अपने, यह दंगा दोनों फिरकों में से किसी ने नहीं किया सर, फिर किस ने किया है, दंगों के पीछे केवल चंद लोग हैं पहली ही से बढ़के ठाकुर सहाब कुछ और बढ़क उठे ये जो शहर में मारकाट मचीये लूट पाठ हुईये इमारते अभी तक जल रही हैं यह सब चंद लोगों का काम है बैशक यह सब दोनों फिरकों के आम लोगों ने किया है सर मगर उने यह सब करने के लिए उकसाने वाले चंधी लोग हैं आम लोगों का क्या है जब उन्हें बढ़काया जाता है तो बढ़क उठते हैं अपने सग्ये संबंदी की लाश देख कर वहाँ भी फड़क उठता है जो शांती के वक्त तहे दिल से कहता है जब दोनों फिरकों को इसी मुल्क में रहना है तो क्या फाइदा मारकाट का दोशी ये लोग नहीं है वे हैं जो अच्छे बले शांती प्रिये नागरीकों के जे पहर गोल देते हैं कौन हैं वे लोग जिनके पास एके सेतालिस थी हैं ग्रेनेट थे ऐसे लोगों में से किसी को गरिपता भी कर सके हो तुम हां सर दो पगवापटी वाले पकड़े गए हैं तीन गोल टोपी वाले कहां हैं वे पांच अलग-अलग थानों में हैं उनसे के मताबिक ठीक सवा नो बजे नमाजियों पर बम बरसाय गए और ठीक सवा नो बजे ही शहर के दूसरे छोर पर राम बक्तों पर गोलियां बर्शानी शुरू की गई इसी से जाहिरे धंगा बढ़का नहीं बढ़काया गया है पहले से ही सोच समझ कर बनाय गए प्लान का नतीजा है ये उन्हें मालूम था उनकी कारवाई के बाद बाकी काम आम जनता खुद कर देगी क्या कहना चाते हो तुम क्या विश्व हिंदू परिश्यत के लोग जमायते इसलामी के लोगों से मिले वे हैं मेरी इंफॉर्मेशन के मताबिक ना वे विश्व हिंदू परिशिश उन्हों ने यही की है क्या मतलब ये देखिए कहने के साथ रगुनात मेच की तरब बड़ा वहां रखी पांच-पांच सो के नोटों की गड़ियों में से एक गड़ी ठाकुर साब को देता बोला यह गड़ी उनसे बरामद हुई है जो खुद को जमायते इसलाम से संबंदित बता रहे हैं और यह गड़ी उसने दूसरे डेर से उठा कर एक और गड़ी ठाकुर साब के दूसरे हाथ में देने के साथ कहा उनसे जो माथे पर बगवापटी बांध कर खुद को विश्व हिंदू परिशत से कनेक्टेट साबित करना चाते हैं दोनों गड़ियों को ध्यान से देखा कुछ देर देखते रहे फिर चोके मूं से निकला ये तो आगे पिछे की गड़िया है नोटों पर पड़े नंबर खुद बता रहे हैं सर इन में से एक गोल टोपी वालों से मिली है दूसरी बगवापटी वालों से जी हाँ सच्चाई यही और यह सच्चाई खुद बखुद कह रही है दोनों गड़ियां एकी छापे खाने से निकली है और और ये दोनों गड़ियां नकली नोटों की हैं क्या मतलब यह हकीकत सुनते ही उनके पेरो तले से जमीन किसक गई जिनकी जेबों में ये थी उन्हें लगा इसका मतलब उन कि नकली नोटों की ये जाली गड़ियां उन्हें पाकिस्तानी जासुसों से मिली हैं उसी काम के लिए जो उन्होंने किया हैन ग्रेनेड और एके सेतालिस भी उन्हें उन्ही से मिली है क्या बगवापट्टी लगाए लड़के हिंदू नहीं है 100% हिंदू है सर फिर उन्होंने पाकिस्तानी जासूसों के मुजरिम ना हिंदू होते हैं, ना सरमुसल्मान, ना उन्हें कुरान से कुछ लेना देना है, ना रामायन से, मुजरिमों का केवल एकी धर्म होता है, पैसा, वे वही कर डालते हैं, जिनके लिए पैसा मिले, वेसे इसमें कोई शक नहीं बगवा फटके वाले का जन्म हिंदू परिवारों में हुआ और गोल टोपी वालों का मुस्लिम परिवारों में इसका मतलब यह काम I.S.I. का है मगर अमेरिका नहीं मानेगा वह यही कहेगा क्या सबूत है यह गड्डिया इन लोगों से मिली है विकास ने गुप्त में कदम रखा वहां पहले से मोजूद विजय और ब्लेक बाय उसे देख कर चोके हमें मालूम था प्यारे विजय ने कहा देर सवेर होने वाले हैं धर्शन तुमारे पहले में आपकी कोठी पर गया था गुरू विकास का लहजा अत्यंत गंबीर था वहां नहीं मिले तो सम गया आप यहां होंगे विजय ने कहा तुमारी समझदानी पर तो हमें कभी कोई शक नहीं रहा दिल जले मगर मगर शहर में करफ्यू लगा है सडक पर देखते ही ठूठाय करने का एलान हो चुका है ऐसे में तुम पापा की पुलिस जीप में आया हूं हमने यह कब पूछा प्यारे कि तुम आय कैसे हो और क्या पूछना चाते हो पूछना नहीं दोना चाते हैं क्या मतलब समझाते हैं मतलब भी समझाते हैं पहले बिराजो कहने के साथ विजय ने अपने नजदीक पड़ी कुरसी की तरफ इशारा किया विकास बेगेर कुछ कहे कुरसी पर बेट ब्लेक बॉई उन दोनों के सामने अपनी विशाल और चमचमा रही मेज के उस पार उची पुष्टवाली वालवन चेयर पर बेठा था विकास पर नजर पड़ते ही वह समझ गया लड़का तेश में है और वह अपने तेश का कारण वह अनुवान भी लगा सकता था ब्लेक बाई जानता था विकास के चेरे पर एक नजर पड़ते ही जितना वह समझ गया था ऐसा हो ही नहीं सकता कि उतना ही विजय न समझ गया हो ब्लेक बाई यह भी जानता था कि अब विजय विकास को ठंडा करने की कोशिश करेगा और यह भी कि विकास को हैंडल भी केवल विजय ही कर सकता है किसी और के वश में आने वाला नहीं था विकास इससे पहले इन तेन महतुपण करदारों के बीच होने वाली वारता आगे पड़े मेरे नए पाठकों के लिए अह जानना बेहत जरूरी है कि विजय विकास और ब्लेगबाई क्या चीज हैं इनके बीच रिष्टे कैसे हैं और सीक्रेट सर्विस क्या बला है हाला की पूराने और नेमित पाठक यह सब अच्छी तरज जानते हैं परन्तु नए पाठक इनका पूरा परिचय जाने बेगर आगे की वारता का बढ़पूर स्वाद नहीं चक सकेंगे इसलिए विजय विकास सीरीज का शंक्षिप्त परिचय प्रस्तुत है विजय से शुरू होते हैं यह एक ऐसा किरदार है जिसके इतने रूप है जितने दुनिया में किसी दूसरे यक्ति के नहीं हो सकते राजनगर के आईजी पुलिस ठाकूर नेर्बैसी का बेटा है वह उनी ठाकूर सहब का जिनके बारे में आप इस उपन्यास के चेप्टर नंबर दो में पड़ाए हैं बात बहुत पुरानी है मगर उसे जाने बेगेर विजय के चरितर की घहराईयों को नहीं समझा जा सकता बारत की सर्वोच्य जासुसी संस्ता का नाम है बारती सिक्रेट सर्वीस Secret Service यानी कुप्त नोकरी नाम से ही जाहिरे ऐसी नोकरी जिसकी पहली शर्त यह थी कि कि किसी को पता न लग पाए कि आप कहां नोकरी करते हैं सीधे-शीधे शब्दों में यूं कहा जा सकता है कि Secret Agent के बारे में कोई नहीं जान सकता था कि वह जासूस है बात तब की है जब विजय ने सीक्रेट सर्विस चोईन की अर्थात उसका एजेंट बना शुरू में कोई खास परिशानी नहीं आई दिक्कते तब शुरू हुई जब विजय ने अपनी काबलियत के भूते पर सिक्रेट सर्विस में एक के बाद एक दूसरे और तीसरे के बाद चोथे पायदान पर चड़ना शुरू किया सिक्रेट सर्विस की तरफ से जादा बड़ी जिम्मेदारियां सोपी जाने लगी जिम्मेदारियां बड़ी तो काम भी बढ़ गया और जब काम बढ़ा तो विजय देर सवेर और टाइम बे टाइम गल लोटने लगा कई बार तो एक नहीं बलकि कई कई रातों तक उसे घर से बाहर रहना पड़ता था स्वाबाविक रूप से ठाकुर सहाब टोका टोकी करने लगे पूछने लगे कि रात रात बर वह कहां रहता है सत्वह बता नहीं सकता था खुद को सीक्रेट जो रखना था और जूट चल कितने दिन सकता था शुरू में नए नए बहाने बना कर बचता रहा परन्तु ठाकुर सहाब थे कि पीछे ही पड़े रहते थे उनके सवालों से बचने के लिए उसने खुद को प्राइवेट जासूस के रूप में इस्थापित कर लिया बकाइदा एक आफिस खोल कर बेट गया क्लाइंट आने लगे केस भी मिलने लगे वह उन्हें हल भी करने लगा इससे एक फैदा हुआ यह की शहर की जादातर गतिवी दिया उसकी नजर में आने लगी परन्तु मुख्य उदेश ठाकुर साब को बहलाय रखना था मगर ठाकुर साब बला बहलने वाले कप थे उनकी नजर में तो प्राइवेट जासुस होना ही दुनिया का सबसे गटिया आदमी होना था वे विजय पर यहां दंदा छोनने के लिए दबाव बनाने लगे उनका ख्याल था कि विजय असल में बिगड गया है इस दंदे की आड में वह अपनी आवारगी पर अपने निकम में पर और अपनी बद चलनी पर पड़दा डालता है जब ठाकुर साब किसी तरह संतुष्ट नहीं हुए और विजय को लगा वह आईजी बवन में रहकर सिक्रेट एजेंट के रूप में जादा दिनों तक देश की सेवा नहीं कर सकेगा तो उसने उल जुलूल मुर्खता पुर हरकते करनी शुरू कर दी ऐसी ऐसी हरकते जो ठाकुर साब को बुरी तरह चिड़ा कर रख देती थी उसकी इन हरकतों का परिणाम वही निकला जो वह चाता था कि निकले एक दिन ठाकुर साब इतने इरिटेट हो गए कि अपनी छड़ी से जमकर विजय की ठुकाई की और यह करकर गड़ से निकाल दिया कि अब तेरे लिए इस गर में कोई जगय नहीं है यही ठीक यही तो चाता था यह जियाला यह की ठाकुर साब गड़ से निकाल दे ताकि वह बगएर किसी विक्न बादा के देश की सेवा कर सके इसलिए तो मुर्खता पुन हरकते करनी शुरू की थी उसने उसकी मा और बहन नहीं चाती थी कि वह गर छोड़े वे रोती रह गई परन्तु विजय ने किसी की परवा नहीं की ऐसा नहीं कि उसे वास्तों में परवा नहीं थी परवा तो उसे इतनी थी कि अंदर ही अंदर वह खूब रोया परन्तु सिर्फ अंदर ही अंदर अपनी वेदना को कभी उजागर नहीं किया उसने जिसने सारे जीवन देश की सेवा करने का संकल्प ले लिया हो वह अपनी बावनाओं को उजागर कर भी केसे सकता था जो शक्ष विजय जैसे संकल्प लेता है उसे सबसे पहले रिष्टे नातों से ही पीछा छोडाना होता है वह जानता था यदि माँ और बहन के प्रती बावुक हुआ तो एक दिन वे उसकी शादी की हसरत भी जरूर करेंगी और शादी वह कर नहीं सकता था वह तो देश को ही दुलन मान चुका था अपनी सीक्रेट सर्विस को उस दुलन की सेवा करने का सादन अता बावुकता की जंजिरे तोड़ कर वह अलग रहने लगा अब उसके मार्ग में कोई बादा नहीं थी सारा सारा समय देश की सेवा में लगाने लगा मुर्खता पुन हरकतों वह बातों का आवरण उसने हमेशा के लिए खुद पर चिपका लिया कारण यह बाद उसकी समझ में आ चुकी थी कि इन हरकतों के चलते कोई इस बात की कलपना तक नहीं कर सकेगा कि वह सिक्रेट एज है और यही वह चाता था अब वह अपने हर परिचित के सामने वेशी ही हरकते करने लगा जैसी घर से निकलने के लिए ठाकुर साब के सामने शुरू की थी सिक्रेट एजेंट के रूप में वह देश की सेवा में मक्षूल हो गया प्राइवेट जासूसों का दंगदा आड के रूप में चल रहा था और फिर एक दिन ऐसा आया जब ग्रह मंत्री ने उसे सिक्रेट सर्विस का चीप बना दिया मगर वह दोर ज्यादा लंबा नहीं चल सका चीप का मतलब था आफिस में बेठे रहना सिक्रेट एजेंट का काम लेते रहना यह सब विजय के मिजात के बिल्कुल विपरित था वहाँ फील्ड का आदमी था फिल्ड में काम करना चाता था आफिस में बेठ कर फाइलें मिदा में पड़ गए कहा सिक्रेट सर्विस में तुमारे अलावा हमें और कोई ऐसा नजर नहीं आता जिसे चीप बनाया जा सके विजय तब भी न माना तो ततकालिन ग्रह मंत्री ने कहा ठीके अब हम यह जिम्मेदारी भी तुमें ही सोपते हैं जिसे तुम मुनासिप सिक्रेट एजेन के रूप में उसके सामने थे असरफ विक्रम नाहर परवेज आशा और अजय नजर अजय पर जाकर ठहरी बारती सिक्रेट सर्विस के चीप को ब्लेक बॉय कहा जाता था विजय ने इस खिताब से अजय को ही नवाजा उसने ग्रह मंत्री से कहा मेरे ख्याल से अजय चीप की कुर्सी संबाल सकता है जैसी की परंपरा है चीप को नियुक्त ग्रह मंत्री द्वारा की जाती है मेरी राय है कि आप उसे बुलाए और चीप नियुक्त करें ग्रह मंत्री ने अजय को गुप्त बवन बुलाया और जब उसे चीप नियुक्त किया गया तो साप साप कह दिया कि तुमारी शिफारिष विजय ने की है उस विजय ने जो अब तक सिक्रेट सर्विस का चीप था यहाँ बेद खुलने पर तो अजय उचली पड़ा मुह से निकला विजय विजय और चीप यहाँ आप क्या कह रहे हैं सर्व वह जोकर हमेशा मुर्खता और नाहरादी सिक्रेट एजेंट तक मानने को त्यार नहीं होते अक्सर आपस में बाते करते रहते हैं कि किसने इस चोकर को सिक्रेट सर्विस में बढ़ती कर लिया और आप आप कह रहे हैं कि वह हम सब का चीप था उसकी बात सुनकर क्रह मंत्री मुश्करा उठे बोले उस उसी मुर्ख की महरबानी से तुम्हें ब्लेक बॉय की पद्वी दी जा रही है। उन्होंने उसी वक्त विजय को भी गुप्तववन बोलवा लिया था। जब उसे पता लगा। ग्रह मंत्री ने अजय को यह सब बता दिया है। तो उसे अच्छा नहीं लगा। परंतु वह क चीप को केवल उसकी बर्राई हुई विशिष्ट आवाद से पहचानते हैं। चीप हमेशा उनके सामने अपने चेरे को नकाप में ढखकर रहता है। मैं चाहूंगा यह परंपरा कायम रहे। जिस तरह आज तक अश्रप, विक्रम, नाहर और अजयादी यह नहीं जानते थ कि मैं उनका चीप हूं। उसी तरह यह बविश में भी कभी यह न जान सके कि चीप अजया है। तब ग्रामंत्री के सामने ही अजया ने कहा। आपके हर उक्म का पालन होगा सर। मेरे सर कहने पर चोके नहीं, एतराज भी न करे। बले ही ऑफिशल रूप से आज से ब्लेक बॉय मैं हूं परन्तु मेरे लिए चीप हमेशा आप ही रहेंगे। मैं आपको सर कहूंगा बलही आज से आप अश्रव विक्रम नाहर की तरह सिक्रेट सर्विस के सादारण एजेंट की तरह फिल्ड में वर्क करेंगे। लेकिन मैं आपको कभी आदेश नहीं दूंगा बल यही यवस्था कायम हुई। विजय एक बार फिर जोकर बना अश्रव आदी के साथ फिल्ड में काम करने लगा। और रगुनात वही रगुनात जिनके बारे में आप इस उपन्यास के चेप्टर दो में पढ़ाए हैं। कॉलेज के जमाने में विजय का दोस्त था। विज उसकी पत्नी का नाम रेना है जिसे रगुनात का दोस्त होने के नाते विजय बाभी कहता था। परन्तु मेरे ही लिखे क्रांती सिरीच के उपन्यासों में बेद खुला कि रेना असल में ठाकु निर्बैसीं की भतीजी थी। इस नाते वहाँ विजय की चचेरी बहन हो का एक पुतला विकास जी हां यही था उसका नाम रेना और रगुनात का बेटा ठाकु साहब का नाती और विजय और अजय का बांजा विकास के दुनिया में आते ही विजय ने प्रतिग्या की कि में विकास को दुनिया का सबसे बड़ा खतरनाक चालाक और सबसे ज़्याद गूंज रही थी, वह विकास की छटी थी, हाँ, उस वक्त छटी की ही पाटी चल रही थी, जब अंतराश्टी अपरादी अलफासे ने कसम खाई थी, कि वह विकास के दस्वे जनम दिन पर उसे ले जाएगा, और जब इस लड़के का दस्वा जनम दिन आया, तो राजनगर प परन्तु सब व्यर्थ सब बेकार गया अलफासे को कोई रोक नहीं सका वह विकास को ले उड़ा दश्वर्ष के इस लड़के को अलफासे ने ऐसे से कामों में माहिर कर दिया कि जब वापस लोटने पर विजय ने उसे देखा तो दातों तले उंगली दबा ली फिर रही सही क असर खुद विजय ने पूरी कर दी वहाँ भी ट्रेंट करने लगा विकास नाम के लड़के को फिर ऐसा हुआ कि यह लड़का खतरनाक बनता चला गया सिक्रेट एजेंट बन बेठा बन बेठा शब्द इसलिए लिखा गया है क्योंकि इसकी नियुकती आम सिक्रेट एजेंट की तरह नहीं की गई थी बलकि अगर यह कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि बलेक बॉय उससे सिक्रेट एजेंट बनाने पर मद्बूर हो गया था तो शक होने लगा गुरू केवल उतने ही नहीं है जितने जमीन के उपर नजर आते हैं जमीन के अंदर वे कुछ जादा ही है बस पठे ने गुरू की जासुशी शुरू कर दी और अतत गुप्त बवन तक पहुच गया जान गया यह बेद कि विजय अंकल सिक्रेट एजेंट है व तो उसी शन उसे दुनिया से गारत कर दूँगा बले ही वह मुझे चाहे कितना भी प्रिय हो बला विकास से जादा प्रिय विजय को और कौन हो सकता था इसके बावजूद सिद्दान प्रिय विजय ने विकास का खात्मा करने की ठान ली तब अजय यानी ब्लेक बॉय ने पहली बार विजय के खिलाब अपने अधिकारों का प्रियोग किया डाल बनकर विकास के सामने खड़ा हो गया था वह बोला मैं इसी वक्त विकास को सीक्रेट एजन युक्त करता हूं और एक सीक्रेट एजन्ट दूसरे सीक्रेट एजन्ट का बेज जान सकता है अता आप इ यह लड़का विजय की कलपनाओं से भी कहीं आगे निकलता चला गया अब वह 21 साल का है लंबा खूब लंबा यानी साथ फुटा रंग ऐसा जैसे ताजे मक्खन में एक चुट की सिंदूर मिला दिया गया हूँ गोल चहरा काली आखें गुलाबी होट बला का खुबसूरत है रेना का यह लाल चैरे पर मासुमियत का डेरा है ऐसी की जैसे हो कोई अबोद बच्चा हो अर्द गुंगराले बालो वाला रगुनात का यह बेटा विजय और अलफासे को गुरू कहता है केवल कहता ही नहीं बल में प्यार है तो देश के लिए नफ्रत है तो उन वेडियों के लिए जो इस डुनिया की सडक पर इंसानी चोले पहन कर घुमा करते हैं इस हकीकत को विझय अजय या सिक्रेट सर्विस के गिने जासूस ही जानते हैं कि विकास वार्ती सिक्रेट सर्विस का सद्दस्य है रेना के बेटे को आज दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है अपरादी उसके नाम से थर राते हैं दोस्त उससे तूट कर प्यार करते हैं दश्मन राष्टों की उसके नाम मात्र से रूप फणना हो जाती है विजय और अलफासे की उमीदों से बहुत आगे निकल गया है वह 21 वर्ष का यह खूबसूरत और मासूम सा नजर आने वाले लड़का आज दुनिया का सबसे बड़ा जासूस है अंतरास्टी सिक्रेट सर्विस का चीप है कई बार तो रेणा का यह बेटा ऐसे से काम को अंजाम दिया करता है कि जिने देखकर सुनकर उसके विजय और अलफासे जिसे गुरू भी दहल उड़ते हैं दुश्मन कहते हैं शकल सुरत से मासूम प्यारा और बोला नजर आने वाला यह लड़का असल में बेडिया है देश के दुश्मनों को चीरफार डालना उसका प्रिय शोक है तबी तो वे लोग उसे विकास नहीं कहते धरिंदा कहते हैं हिंसक और बेराहम कहते हैं क्रूर, विबत्स और कसाई जैसे शब्द विकास के प्रयावाची बन गए हैं ऐसा है विकास ऐसा की इतना सबकुछ लिखे जाने के बावजूद उसके बारे में कुछ नहीं लिखा गया है विजय उससे बेहत्याशा प्यार करता है तूटकर रेना के इस लाल को वह प्यार करता है जिसने कभी यह कसम खाई थी कि वह कभी किसी यक्ती को किसी भी सूरत में प्यार नहीं करेगा क्योंकि यक्ती को किया गया प्यार, देश को किये गया प्यार के आड़े आ सकता है उस विजय के दिल में कोई जाकर तो देखे जिसे पत्थर कहा जाता है एक केवल एक ही तस्वी नजर आएगी वहाँ विकास की रेना के लाल की भारत के बेटे की भारत का बेटा हम उसे इसलिए कहते हैं क्योंकि उसके दिल में केवल एक ही बावना है देश भक्ती की बावना विकास उसे कहते हैं जो बड़ों का आधर करे देश के लिए कुर्बान हो जाने के लिए आतुर रहे मोत के जबडों में फसकर भी हसे कह कहे लगाए बस एकी खराबी है विकास में वहाँ बड़कता बहुत जल्दी है देश की तरफ किसी ने आँख उठा कर देखा नहीं कि लड़का उन आखों को फोड़ देने के लिए जपट पड़ेगा अगर रास्ते में उसके बड़े आएं आधरनी रास्ता रोके तो उसका भी निरादर करने से नहीं चूकता जालिम गुस्से में पागल हो जाता है वहाँ जासु सोकर मुझरिमों जैसी हरकते कर बेटता है नई पीडी का प्रतिनीदितु करता है वहाँ उस पीडी का विद्रो जिसमें कूट-कूट कर बरा है यहाँ पीडी वही करती है जो उसे ठीक लगता है विजय विकास के इस सबाव से अच्छी तरह परिचित था गुप्त बवन में कदम रखते ही उसने लड़के के चेरे पर विद्रो के बाव पाल लिये थे यहाँ भी समझ गया था कि वहाँ क्यों गर्माया हुआ है इसलिए आराम से विराज्मान होने के लिए कहा और विकास को कुर्सी पर बेठे अभी एक मिनट भी नहीं हुआ था कि पूछा कहो दिल जले क्या लोगे ठंडाया गर्म लड़के ने आये हो अपने सवाल का जवाब केवल एक सवाल का जवाब हां केवल एक ही सवाल है यहाँ मगर ऐसा सवाल जो अपने अंदर अनेक सवाल छुपाय हुए है साला सवाल नहुआ गर्बवती कुतिया हो गई ऐसी कुतिया जो एक ही बार गर्बवती होने पर एक स जादा बच्चों को पेदा कर देती है गुरू लड़के ने उसकी बात काटी मैं मजाक के बूट में नहीं हूँ तो हम कौन सा तुम्हें अपनी बाबी या साली समझ रहे हैं दिल जले मुझे अपने सवाल का जवाब दीजे सवाल तो करो प्यारे जवाब जरूर मिलेगा त हमारी समझदानी में कुछ नहीं गुश्रा है तुम तो जानते हो मिया पहलियों को समझने में हम पेदाईशी कमजोर है अतर जो पूछना है सिधी सिधी बाशा में पूछो विकास जानता था समझने को विजय गुरू सब समझ रहे हैं समझ कर भी ना समझ बनने की उनकी इ क्या आप भी नहीं समझें अंकल कि मैं क्या पूछ रहा हूँ अबजेक्शन मीलोड विजय ने तुरंट मेज पर गूसा मार कर ऐसे अंदाद में कहा जैसे वकील कोट में बोल रहा हो हमें विकास दी ग्रेट के संबोंधन पर गोर अबजेक्शन है क्या मतलब विकास ने पू विजरों से गूरा कहा मैं जानता हूं गुरू आप मेरे सवाल का जवाब देने से बचने के लिए बातों को गलत दिशा में गुमाने की कोशिश कर रहे हैं मगर आपको भी जान लेना चाहिए कम से कम विकास पर यह इसकीम काम्याब नहीं होगी अगर किसी सवाल का चाहिए तो चाहिए आपकी बातों के जंगल में बटक जाने वालों में से नहीं हूँ। इशारा आखिर नंगे शब्दों में सुनना चाते हो तो गुरु सुनो कहने के साथ ही वह एक जटके से खड़ा हो गया जिसका नाम विकास था। को मा डाले की दमकी दे कर जेलों से अपने साथियों को छुडा लेते हैं। कभी वे विदान सबा के बाहर लाशों के डे लगा देते हैं। कभी संसत के बाहर खून के तालाब बना देते हैं। कभी कारगिल में गुस आते हैं। तो कभी पुच्च के वाशिंदों को अपना गर छोडने पर मजबूर कर देते हैं। आम आदमी की तो बात ही छोड़ दो गुरू इस देश के शिर्ष कुर्शी पर बेठे लोग तक शुरक्षित नहीं हैं। बुलेट प्रूप कैबिन के अंदर दुबक कर बाशन देने पड़ते हैं उन्हें। जेट शुरक्षा में गिरे होने के बावजूद उन्हें मोत का खत्रा है। कब तक आखिर कब तक चले गाए। कभी ये पंजाब को सुलगा देते हैं। तो कभी गुजरात को और असम को कभी मुंबई बम दिमाकों से दहल उड़ता है। तो कभी जनरल वेट जैसे देश के बेटे मारे जाते हैं। रादनगर में धुआ दंगा कोई नई बात नहीं है। ऐसे दंगे तो हमारे देश में अब होते ही रहते हैं। आम हो गए हैं। हमें आदत पड़ गई है इनकी। सो पचासे हजार दो हजार आदमी मारे जाएंगे और बस दंगों पर काबू पा लिया जाएगा। हमारा काम खत्म हो गई हमारे करतावे की इतिश्री। क्या यही सब करते रहेंगे हम। कब तक आखिर कब तक गुरू बबखते विकास से विजय ने अजीब सवाल किया। टीवी देखते हो गुरू आप जो पूछा है उसका जवाब दो दिल जले। इस बार विजय ने उसकी बात काटकर सक्त लैजे में कहा टीवी देखते हो या नहीं देखता हूँ तब ही तो आज देखा रादनगर में हुए दंगो के बात की गई सरकारी प्रवक्ता की प्रेस कॉंफरेस सुनी। विजय ने पूछा हाँ सुनी सुनकर ही आ रहा हूँ क्या कहा उन्होंने वही जो एसी हर बड़ी गटना के बात कहते हैं हमने पूछा उन्होंने क्या कहा जनता को दर्यरकने की सला दी है और तुम उस पर अमल करते बिलकुल नजर नहीं आ रहें क्या मतलब पजामे से बाहर निकले जा रहे हो तुम वे सरकारी प्रवक्ता हैं देश की सरकार के उनके सला मानी जानी चाहिए और सत्मुझ बड़क उठा लड़का गुर्राया बले ही सारा देश चल कर खाक हो जाए यकीन रखो वेसा कुछ होने से पहले सरकार कुछ नहीं कर आगी तो उगलनी शुरू कर दी विकास ने जिस देश के मंत्री अपनी बेटी को छडाने के लिए आतंगवादियों को आजात कर देते हों जिस देश के मंत्री आतंगवादियों को अपने साथ लेकर कंदार पहुच गए हों क्या करेंगे उस देश के नेता और दर्य कब तक दर्य रखें इस देश की जनता दर्य की भी एक सीमा होती है गुरू सीमा से जादा किया गया दर्य कायरता कहलाता है तुमारे ख्याल से क्या किया जाना चाहिए वही जो अमेरिका ने किया था